इस वीडियो में मैंने Ranchi university PG merit list से रिलेटेड और Admission से रिलेटेड बहुत सारे सवालों का जवाब दिया है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और अपने डाउट को क्लियर कीजिए। मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन जो है, काफ़ी स्टूडेंट इस बात को लेकर परेशान है क्योंकि ग्रुप में जो मेरा Telegram Group है उसमें एक रूमर फैल गया है कि Chemistry ka cut off 85% से अबव जाएगा। यदि आपने Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है। तो यहाँ पर पहला सवाल है, Chemistry ka cut off क्या 85% से अबव जाएगा? तो इसका आंसर है जी बिल्कुल नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि यहाँ पर आप एक देख सकते हैं merit list, second merit list आया है विमेंस कॉलेज का। तो यहाँ पर Chemistry का सिर्फ और सिर्फ 50 सीट है, जबकि Ranchi University का Campus में, सिर्फ Campus में 100 सीट से ज़्यादा होगा, उससे कम होने का चांस ही नहीं है, 100 सीट होगा। और बाकी इसके और भी कॉलेज हैं वहाँ पर भी सीट अवेलेबल होगा, तो Cut off बिल्कुल कम हो जाएगा। यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट सभी लोग परेशान हैं। जिन लड़कियों का बहुत ज़्यादा नंबर आया था उन्होंने कोशिश किया है कि विमेंस कॉलेज में ही Admission ले ले, तो जिनका ज़्यादा नंबर है उन्होंने Admission ले लिया है, तो अब Cut off कहाँ से ऊपर जाएगा? ये सोचने वाली बात है, कॉमन सेंस लगाने वाली बात है। सबको डर है कि उसका ईयर बर्बाद ना हो जाए, इसीलिए जिसका भी नाम विमेंस कॉलेज में आया, मारवाड़ी कॉलेज में आया, अधिकतर लोगों ने Admission ले लिया है, इसीलिए Cut off बहुत ही कम जाएगा। तो यहाँ पर यदि आपका Cut off, यदि आपका सब्जेक्ट परसेंटेज 70 से अबव है तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आपका Admission आराम से हो जाएगा। और यदि आपका थोड़ा सा कम भी है, अड़सठ परसेंट है या 66% है, फिर भी आप उम्मीद बनाए रखें, सेकेंड Merit List में हो सकता है कि आपका Admission हो जाएगा, लेकिन 70% से ज़्यादा है तो आप 100% श्योरिटी रखिए कि आपका Admission होगा ही। उसके बाद मैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ूंगा, जो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग क्वेश्चन है, बहुत सारे स्टूडेंट इसको लेकर परेशान है, Merit List kab aayega? तो Merit List का जो एक्सपेक्टेड डेट है आने का, वो अब बढ़कर 6 जनवरी 2022 हो गया है। एक्सपेक्टेड डेट 6 जनवरी 2022 क्यों हो गया है? क्योंकि 5 जनवरी को गोविंद जयंती है, श्री गोविंद सिंह जयंती है। तो यहाँ पर यदि जब छुट्टी नहीं था उस टाइम ऑफिशियल ने Merit List जारी नहीं किया, तो आपको क्या लगता है कि छुट्टी के वक्त Merit List जारी किया जाएगा? बिल्कुल नहीं, छुट्टी में Merit List जारी नहीं करेंगे वो, क्योंकि वो जब आ, काम करने के टाइम में काम नहीं करेंगे तो छुट्टी में कहाँ से काम करेंगे। तो इसीलिए आप उम्मीद रखिए कि अब 5 तारीख को तो आएगा ही नहीं, 6 तारीख का उम्मीद बना के रखिए। और हो ये गारंटेड डेट नहीं है, मैंने किसी से पूछ करके, ऑफिशियल से पूछ करके नहीं बता रहा हूँ, ये एक्सपेक्टेड डेट है।
हकीकत में किसी को नहीं पता, किसी को नहीं पता कि कब Merit List आएगा, क्योंकि Merit List डिपार्टमेंट और यूनिवर्सिटी नहीं बनाती है। चांसलर पोर्टल के लिए एक अलग कमेटी बनाया जाता है, वो कमेटी Merit List को बनाती है और रिलीज करती है और कॉलेज को कॉपी भेजती है। ठीक है, तो मैं समझता हूँ यहाँ आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा। उसके बाद यहाँ पर एक नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि यदि Admission मेरा नहीं हुआ क्योंकि परसेंटेज काफ़ी कम है तो मैं क्या करूँ, मेरा ईयर बर्बाद हो जाएगा, मैं उसको सेव कैसे करूँ, मैं आगे अपने कैरियर को कैसे बढ़ाऊँ। तो यहाँ पर मैं आपका ही हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए ही यूट्यूब पर यूट्यूब पर आया हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जिक्र किया है नालंदा खुला विश्वविद्यालय, ये Nalanda open University है। यहाँ पर लास्ट डेट ऑफ Admission 14 जनवरी 2022 है। इससे पहले एकदम 100% टेंशन मत लीजिए, 14 जनवरी 2022 से पहले Merit List जारी कर दिया जाएगा Ranchi University का, और उसके बाद आप श्योर हो जाएंगे कि आपका Admission हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो उसके बाद आप क्या करना है, यदि आपका Admission नहीं हो पाता है तो 14 जनवरी 2022 से पहले लेट फी तीन सौ रुपये है, उसको पे करके यहाँ पर आपको Admission ले लेना है। आपको यहाँ पर क्लास करने का कोई ज़रूरत नहीं है, जब एग्ज़ाम होगा तभी जाकर के आपको एग्ज़ाम देना है। और जहाँ तक मुझे पता है यहाँ पर ईयरली एग्ज़ाम होता है, सेमेस्टर वाइज नहीं होता है, तो आपको कोई टेंशन नहीं। और एक डाउट है, क्या सर मैं नालंदा ओपन विश्वविद्यालय से पढ़ूंगा तो क्या सी एस आर जैसे एग्ज़ाम को भर पाऊँगा? जी बिल्कुल आप भर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, कहीं कैरियर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप यहाँ से क्लियर Admission ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ Reservation का जो प्रॉब्लम है उसको मैं डाउट क्लियर करना चाहूँगा। तो काफ़ी स्टूडेंट का कहना है कि 15% रिजर्व सीट है आउटसाइड स्टूडेंट के लिए। ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई रिजर्व सीट नहीं है आउट साइड स्टूडेंट के लिए। आप भी इंडियन हैं, सभी लोग इंडियन हैं। और यहाँ पर ये जो यूनिवर्सिटी है Ranchi University, वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं है। यदि सेंट्रल यूनिवर्सिटी होता तो आपको सेंट्रल कोटा से Reservation मिलता, लेकिन Ranchi University एक स्टेट यूनिवर्सिटी है, इसीलिए यहाँ पर Reservation स्टेट के द्वारा लगाया जाएगा। तो यहाँ पर जो Reservation है वो 10% ई डब्ल्यू एस के लिए है और एस टी के लिए 26% है और एससी के लिए 10% और ओबीसी के लिए 14% है। ये ओबीसी के लिए यदि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी होता तो 28% होता और ये दोनों कम हो जाता है, ठीक है, कम और ज़्यादा हो जाता है। सेंट्रल में ये सब सारा Reservation का परसेंटेज चेंज हो जाता है। ये स्टेट यूनिवर्सिटी है तो यहाँ पर स्टेट का Reservation लागू किया जाता है। और जहाँ तक रहा बात ये 15% का, तो मैं बता देना चाहूँगा कि 15% आपके पास सिर्फ और सिर्फ 15% सीट में ही Admission लेने का हक है। जो स्टेट से बाहर के स्टूडेंट हैं उनको सिर्फ 15% सीट में ही Admission लेने का हक है, उससे ज़्यादा सीट आप ऑक्यूपाई नहीं कर सकते हैं। बाकी सारे सीट Jharkhand के निवासियों के लिए है। सिर्फ आप पंद्रह परसेंट सीट में ही Admission ले सकते हैं। इसका मतलब बिल्कुल नहीं है कि पंद्रह परसेंट सीट रिजर्व है, इसका मतलब है कि आपको उसी सीट में ही सिर्फ मौका दिया जाएगा, बाकी सीट में सिर्फ और सिर्फ Jharkhand के निवासी ही Admission ले पाएंगे। इस बात को ध्यान रखिए। और रहा बात Reservation का, तो सिर्फ दो से पाँच सीट रिजर्व रहता है फॉरेन स्टूडेंट के लिए। यदि विदेश से कोई स्टूडेंट पढ़ने के लिए इंडिया में आया है, वो इंडिया का निवासी है ही नहीं, तो उसके लिए Reservation रहता है और किसी के लिए भी कोई Reservation नहीं होता। तो मैं समझता हूं कि आपका डाउट बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। आपने कहां से क्या इन्फॉर्मेशन सुना है मुझे उससे कोई मतलब नहीं, मुझे वो नहीं सुनना। जो यहाँ पर क्लियर फैक्ट है वो मैंने बताया है, इस पर मुझ पर ट्रस्ट कीजिए, ठीक है। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ता हूँ। तो how many cut off list will come, कितना Cut off list आएगा? तो जहां तक मेरा अंदाज़ा है इस बार हर स्टूडेंट चाहता है कि उसका Admission हो ही जाए, हर कोई चाहता है कि उसका Admission हो ही जाए, कोई भी मिस नहीं करना चाहता है Admission. इसीलिए सिर्फ और सिर्फ इस बार तीन Cut off list आएगा, इससे ज़्यादा Cut off नहीं लिस्ट आएगा। हो सकता है दो ही Cut off list में सारा Admission हो जाए। बार बार हर बार क्या होता है, काफ़ी स्टूडेंट का Merit List में नाम आता है लेकिन वो Admission नहीं लेते हैं, जिसके कारण चार से पाँच Merit List निकाला जाता है। लेकिन इस बार Ranchi University ही लास्ट होप है, लास्ट उम्मीद है, जिसके कारण सभी बच्चे Admission लेंगे ही, तो सीट खाली नहीं बचेगा और Cut off list ज़्यादा जारी नहीं किया जाएगा। तो दो से तीन, उससे ज़्यादा नहीं होगा। और तीन के बाद यदि फिर भी सीट खाली रह जाता है तो ओपन Admission होगा, मतलब जिसने भी फॉर्म भरा है किसी का भी Admission लिया जाएगा बिना परसेंटेज देखे। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपका था, डाउट है, वो है क्लास स्टार्ट Offline होगा या ऑनलाइन होगा। जी बिल्कुल, अभी लॉकडाउन लगाया गया है Jharkhand स्टेट में, तो बिल्कुल क्लास ऑनलाइन होगा। और आप ऐसा मत समझिए कि जैसा चांसल पोर्टल का कमेटी है, डेट पर डेट बढ़ाई जा रही है, कुछ पता ही नहीं। न्यूज़ वालों को भी बता दिया कि तीन जनवरी को Merit List आएगा, लेकिन अभी तक नहीं आया है। तो ऐसा कोई यूनिवर्सिटी में बिल्कुल नहीं होगा। आपका क्लास टाइम पर ऑनलाइन स्टार्ट कर दिया जाएगा, सभी टीचर आपका क्लास लेंगे और जो भी क्लास का सिस्टम है वो पहले ही तैयार हो चुका है आपके सीनियर के दौरान, इसीलिए आपको Online Class में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, बिल्कुल Online Class किया जाएगा। और जैसे ही लॉकडाउन हटता है आपका Offline Class लिया जाएगा, ठीक है। तो इस बात से कोई टेंशन नहीं। अब क्लास कब स्टार्ट होगा सर? आपका क्लास जो है वो स्टार्ट हो जाएगा जैसे ही फिफ्टी परसेंट सीट भर जाता है। जैसे ही यूनिवर्सिटी का फिफ्टी परसेंट सीट भरेगा वैसे ही क्लास स्टार्ट हो जाएगा। I mean यदि जूलॉजी डिपार्टमेंट है तो उसमें दो बैच होता है, मॉर्निंग और इवनिंग। यदि एक भी बैच कंप्लीट हो जाता है, एक भी बैच में स्टूडेंट फुल हो जाता है तो क्लास स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। इससे आप बाकी डिपार्टमेंट का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट का Admission हो जाता है, नामांकन हो जाता है, तो Online Class स्टार्ट कर दिया जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर जो लास्ट क्वेश्चन है वो है Ph.D का क्या होगा मेरा, यदि Session late हुआ तो क्या होगा। तो मैं बता देना चाहूँगा कि मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ कि यदि आपके पास बीएससी का भी सर्टिफिकेट है तो भी आप सीएसआर नेट को भर सकते हैं, और सीएसआर नेट से बड़ा कोई भी Ph.D का entrance exam नहीं होता है। और बाकी जो भी Ph.D का entrance exam है सबको आप अपीयरिंग के थ्रू भर सकते हैं। यदि आपका फाइनल Merit List नहीं, मतलब आपका फाइनल सर्टिफिकेट नहीं आया है, फाइनल रिजल्ट नहीं आया है, फिर भी आप Ph.D का जो एग्ज़ाम है वो दे सकते हैं, कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। हर एक यूनिवर्सिटी और हर एक अफसर समझता है कि लॉकडाउन के कारण स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो आपको टाइम देंगे आपका फाइनल मार्कशीट सबमिट करने का। आपको एग्ज़ाम में अपीयर करने के लिए फाइनल मार्कशीट का कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट फॉर्म भर सकते हैं अपीयरिंग सेलेक्ट करके, और आपको एग्ज़ाम देने का मौका दिया जाएगा। ठीक है, तो आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, फालतू का इस ये मत दिमाग लगाइए रहिए कि मेरा करियर बर्बाद हो जाएगा, Session late हो गया तो। सबको मौका दिया जाएगा, सबके बारे में सोचा जाएगा। ठीक है, आप अपीयरिंग सेलेक्ट कीजिए और एग्ज़ाम दीजिए ना, आप निकालिए एग्ज़ाम, आप परेशान मत होइए, आप पढ़िए, पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, ये सब कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आपका Session टाइम पर कंप्लीट कर दिया जाएगा। ठीक है, और उसके बाद लास्ट में मैं कहना चाहूँगा thank you. Video को जो भी लोग देखते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सिर्फ और सिर्फ जितने भी लोग वीडियो देखते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ 20% लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है, 80% लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। और प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और मैं बताना चाहूँगा जिन्होंने भी Cut off के बारे में पूछा है कि 2021 का Cut off क्या होगा, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, क्योंकि यही वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा था तो इसको मैं सोच चाहा कि सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो ये वीडियो अभी रात को या फिर सुबह तक आ जाएगा। Thank you, signing off.